So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हमें मार्केट में गिरावट देखने को मिली। मार्केट में काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है। यहाँ पर क्या कहें, सेलिंग प्रेशर है बिल्कुल। हाँ, यहाँ पर कोविड की वजह से मार्केट बिल्कुल प्रेशर में आ गया है और यहाँ पर ह्यूज गिरावट हमें देखने को मिल सकती है। मार्केट में क्रैश की सिचुएशंस क्रिएट हो सकती है अगर एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल टूटा तो। तो कौन सा वो सपोर्ट लेवल है वो हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, हाई लेवल की मीटिंग्स यहाँ पर चल रही है। तो बिल्कुल गाइस काफ़ी कुछ बातें यहाँ पर करेंगे, काफ़ी सेक्टर्स को इम्पैक्ट कर सकता है। और आज ही अगर बात करें nifty 50 की, अगर देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस 18,127 के पॉइंट पे इसने क्लोजिंग दी, 71.75 का जो पॉइंट के यहाँ पर गिरावट के साथ। वही अगर देखें तो मॉर्निंग में एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली थी, एक काफ़ी हद तक एक गिर चुका था, बट उसके बाद यहाँ पर एक बजे के बाद यहाँ पर रिकवरी देखने को मिली। फिर उसके बाद भी हल्का सा यहाँ पर हमें गिरता हुआ देखने को मिला। बट गाइज यहाँ पर अगर देखें nifty 100 पॉइंट यहाँ पर गिर चुका था। वही अगर देखा जाए तो काफ़ी बड़ी न्यूज़ हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। सो यहाँ पर इसी के चलते जो डब्ल्यू एच ओ है उन्होंने यहाँ पर बिल्कुल गाइज एक यहाँ पर उनको यहाँ पे अगर देखें तो काफ़ी बड़ा डाउट है चीन के ऊपर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कोरोना पर चीन की चुप्पी से दुनिया डरी है। चीन ने कोविड के आंकड़े जारी करना बंद कर दिया, चीन ने मौतों के आंकड़े भी जारी करना बंद कर दिए। डब्ल्यू एच ओ ने चीन से कोविड के सही आंकड़े देने की अपील 2019 में भी की थी और 2019 में भी उन्होंने यहाँ पर आंकड़ों को छुपाया था। वही गाइस इसी के चलते अगर देखें फ्रांस में मिले कोविड के 54,000 केसेस। तो गाइस यहाँ पर फ्रांस भी अगर देखा जाए तो कोविड की फिर चपेट में आ रहा है। यहाँ पर फ्रांस में एक दिन में अगर देखें चौबीस से चौबीस हज़ार से भी ज़्यादा हमें केसेस देखने को मिले और कई मौतें यहाँ पर हमें देखने को मिली है। और गाइस वही अगर देखें आगे बढ़ें तो इंडिया भी इस चीज़ों से डरा हुआ है और आज ही के दिन आप देख सकते हो कोविड को लेकर पीएम मोदी की हाई लेवल बैठक खत्म। तो गाइज़ यहाँ पर अगर देखें कोविड को लेकर पीएम मोदी की हाई लेवल मीटिंग हो रही थी दोपहर से, तो अभी वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है। और गाइज़ यहाँ पर अगर देखें करीब एक घंटे तक ये मीटिंग चली थी और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें तो कई जगहों पे ये वायरस फैल रहा है। यहाँ पर अगर देखा जाए दिल्ली में भी इसकी मीटिंग चल रही है। यहाँ पर अगर देखें कोविड पर नज़र रखने के लिए उन्होंने कहा है। यहाँ पर ममता बनर्जी ने भी मीटिंग बुलाई है। तो गाइज़ यहाँ पर बिल्कुल एक डर का माहौल बना हुआ है, किसकी वजह से? चीन की वजह से। तो गाइज़ चीन में जो यहाँ पर कोविड के आंकड़े हैं उन्हें देखना भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आपके सामने बिल्कुल यहाँ पर कोविड का ग्राफ है चीन की ओर से, जो टोटल केसेस है वो यहाँ पर अगर देखें तो बिल्कुल गाइज़ यहाँ पर अगर देखें ट्वेंटी ट्वेंटी में बिल्कुल यहाँ पर एक लाख के अराउंड की ये केसेस चल रहे थे। फिर उसके बाद अगर देखें तो बिल्कुल 2022 की स्टार्टिंग में ये केसेस बढ़ते गए और दो दो लाख के अराउंड यहाँ पर जाने स्टार्ट हो गए। और गाइस धीरे धीरे अगर देखें ये आंकड़े बढ़ते गए और आज की तारीख में अगर देखें 21 दिसंबर तक के आंकड़े हैं, यहाँ पर three lakh eighty six thousand two hundred and seventy six cases हो गए हैं। और गाइज़ यहाँ पर ये आंकड़ा चार लाख तक पहुँच जाएगा, पाँच लाख तक पहुँच जाएगा, जिसकी वजह से ये आंकड़े बढ़ेंगे और मार्केट यहाँ पर गिरेगा। तो गाइज़ यहाँ पर अगर देखें तो पहले जैसा हम यहाँ पर उम्मीद नहीं कर सकते कि मार्केट किस डायरेक्शन में जाएगा। यहाँ पर पहले इस चीज़ का कुछ पता नहीं था, जिसकी वजह से मार्केट में काफ़ी हद तक गिरावट आई थी। कुछ स्पेसिफिक जो सेक्टर्स हैं उनमें गिरावट हो सकती है, जिनमें इम्पोर्ट एक्सपोर्ट ज़्यादा होता है, इन चीज़ों पर रेस्ट्रिक्शंस लग सकते हैं। और यहाँ पर जो यहाँ पर फार्मा सेक्टर है उसमें थोड़ी बहुत बढ़त हमें देखने को मिलेगी। बट यहाँ पर जो जो स्टेबल जो मार्केट है इंडिया में, वो यहाँ पर बिल्कुल ऊपर की ओर रह सकते हैं। कुछ स्टेबल सेक्टर्स है वो ऊपर की ओर रह सकते हैं। बट यहाँ पर जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड जो सेक्टर है, जो रॉ मटेरियल के लिए अभी हमें बाहर से कुछ चीज़ें मंगानी पड़ती है, उन पे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ सकता है गाइस। और बिल्कुल यहाँ पर केसेस बढ़ रहे हैं। यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर लगभग टोटल जो डेथ है यहाँ पर five thousand two hundred and forty one हो गई है गाइस। तो यहाँ पे काफ़ी कुछ चीज़ें चल रही हैं। वही अगर देखें इसी के चलते मार्केट में एक ऐसा लेवल क्रिएट हो रहा है, एक ऐसा सपोर्ट लेवल क्रिएट हो रहा है जो अगर ब्रेक हुआ तो काफ़ी ह्यूज फॉल देखने को मिल सकता। यहाँ पर बिल्कुल एक क्रैश की सिचुएशन बन सकती है, तो इन चीज़ों का भी ध्यान रखना है। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो आज इंडियन मार्केट टोटली रेड रहा। यहाँ पर nifty 50 देखें इकहत्तर पॉइंट नीचे की ओर था। बी एस यहाँ पर सेंसेक्स की बात करें और टू हंड्रेड एंड फोर्टी वन नीचे रहा। आप nifty बैंक की बात करें तो यहाँ पर टू हंड्रेड एंड नाइन पॉइंट रहा। तो यहाँ पर अगर देखें पी एस यू जो बैंक्स थे, जो पी एस यू स्टॉक्स थे, उनमें आज काफ़ी हद तक गिरावट देखने को मिली। बिल्कुल यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है। और गाइस कुछ लेवल्स हैं जिन्हें समझ लेना चाहिए। तो पहले हम देखेंगे और nifty 50 को। सो गाइस nifty 50 के इंडेक्स को अगर देखें, इसके चार्ट को अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बिल्कुल एक पैटर्न क्रिएट हो रहा है। तो गाइस यहाँ पर कहीं ना कहीं इस पैटर्न को हम एक head and shoulder type pattern भी कह सकते हैं, और जिसमें अगर देखें यहाँ पर यहाँ पर काफ़ी एक सपोर्ट ले रहा था, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ले रहा था। बट अगर कल ये सपोर्ट टूटा, कल अगर एक सपोर्ट टूटा तो काफ़ी ह्यूज गिरावट आएगी। सो गाइस ये सपोर्ट लेवल ही इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, उससे भी बड़ा एक सपोर्ट लेवल मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर कल के लिए क्या हो सकता है। तो गाइस कल के लिए अगर यहाँ पर गिरावट आती है तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो लेवल होगा अठारह हज़ार पचहत्तर के आसपास का होगा और ये गिरावट आ सकती है अठारह हज़ार एक सौ सोलह के अराउंड। तो यहाँ से अगर फॉल हुआ nifty 50 तो यहाँ से बिल्कुल एक बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। वही अगर लॉन्ग टर्म के बेसिस पे अगर देखें जो इम्पोर्टेंट लेवल है हमारे लिए भी। और गाइस यहाँ पर अगर देखें तो एक पैटर्न है जिसे हम राइजिंग वेज पैटर्न कह सकते हैं और यहाँ पर इसे हम डबल टॉप भी कह सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर कल के दिन, कल के दिन की अगर मैं बात करूँ तो nifty 50 में वन वीक के टाइम फ्रेम पर अगर देखो तो काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल लेवल पे ये खड़ा है, काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल लेवल पे खड़ा है, क्योंकि यहीं से जंप लगाया था, फिर यहाँ से सपोर्ट लेके एक जंप लगाया था। तो गाइस इस लेवल को कल के दिन अगर ब्रेक कर देता है, अगर nifty 50 इस लेवल को अगर ब्रेक कर देता है तो बिल्कुल जो सपोर्ट रहेगा वो सत्रह हज़ार के पास रहेगा। और बिल्कुल गाइस इसे भी अगर ब्रेक कर देता है तो बिल्कुल ही नीचे की ओर आ सकता है। तो गाइस कुछ ऐसी चीज़ें यहाँ पर चल रही हैं मार्केट में, तो बिल्कुल क्रैश की सिचुएशन है। तो यहाँ पर अगर देखें तो एक आईएमपी एक सपोर्ट लेवल हम इसे कह सकते हैं, आईएमपी सपोर्ट लेवल है गाइस, बिल्कुल ब्रेक हुआ तो काफ़ी बड़ा फॉल हमें देखना पड़ सकता है। वही अब बात करें bank nifty की भी, तो bank nifty में भी वही पैटर्न है। यहाँ पर अगर मैं ट्रेड लाइन बनाऊँ तो बिल्कुल वही चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। यहाँ से बिल्कुल एक गिरावट आ सकती है, एक ब्रेकडाउन के बाद एक फॉल आ सकता है। बट यहाँ पर गाइस एक कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स भी है, जैसे ए वाला लेवल, यहाँ पर भी ये सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा सकता है। इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है। तो गिरावट यहाँ पर लग रही है। वही अब इसके फाइव मिनट के चार्ट फ्रेम पर देखें तो यहाँ पर बिल्कुल ऑलरेडी एक ब्रेकडाउन क्रिएट हो गया है। यहाँ पर गाइस बिल्कुल एक हेड एंड शोल्डर टाइप ही पैटर्न क्रिएट हुआ। यहाँ पर सपोर्ट था, यहाँ पर कंसोलिडेट करके ऊपर की ओर जाने की कोशिश इसने की, बट इस पर्टिकुलर लेवल को ये ब्रेक करने की यहाँ पर इसने बिल्कुल कोशिश की है। और गाइस कल भी यहाँ पर गिरावट आ सकती है। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें Dow Jones की अगर बात करें, यूएस मार्केट की अगर बात करें तो कल के दिन वो ऊपर की ओर था। बट गाइस यहाँ पर बिल्कुल अगर देखें तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें प्रेशर में चल रही हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर फॉल आ सकता है। यूएस मार्केट अगर गिरा तो बिल्कुल ये लेवल गिरेंगे ही गिरेंगे यहाँ से, और मार्केट में काफ़ी बड़ा क्रैश भी हो सकता है। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें कर ली हमने इस वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.